हेलो फ्रेंट वेलकम टू शेयर मार्केट लाइब मैं उस आगर और आज अपने सुड़े में मैं आपसे बात करने वाले उस 16 मार्च इनिकी सोमवार के लिए निफ्टी के आप्शन चेंड डेटा किस तरीके से संकेत दे रहे हैं यहां पे कल का दिन जो फ्राइडे खा था वो दोस्तों पाताल से स्वर्ग की यात्रा थी ऐसा कहना गलत नहीं हुआ क्योंकि दोस्तों परसो के सीजन में 9500 के असपास निफ्टी बंद होता हो दिखाई दे रहा था और कल सुरू के पांच मिनिट में निफ्टी में लोवर सर सेल करके बैठा था सोचा कि और पांच परसेंट का सर्किक नीचे की तरफ खुलेगा और वो पैसा कना लेंगे जैसे सर्किट ओपन हुआ मार्के तुरांत वहां से रिबाउंड हो के 1500 पॉइंट की रैली दिखाता हो दजराय ने जिन लोगों नीचे पे सेल किया उन लोग को मिला 100-200 पॉइंट का मुव निफ्टी में इस तरीके से हो रहा था जैसे 10 या 20 पॉइंट का मुव होता था नॉर्मल मार्केट में तो दोस्तों यहां पे फिर भी मार्केट 10,000 के आसपास जाके बंद होता हुआ दिखाई दिया लेकिन अब यहां पे किस तरीके से ऑप् लेकिन सबसे पहले देख लेते हैं यहां पे ग्लोबल संकेत किस तरीके के नजर आ रहे हैं तो दोस्तों कल के दिन जो काम का अज नजर आया अमेरिकी बाजारों में वह नजर आया बहुती शांदार 8% से जादा की यहां पे डाव फ्यूचर में तीजी देखने को मिली 1761. जब हमारे मार्केट बंद हो रहे थे तब डाव फ्यूचर में 5% का अपर सरकित था उसके बाद यहां पे निचले लेवल से अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली कल डाव की देखेंगे तो आपको लगेगा कि 20,390 इसकी रोर रेंज थी और 29,180 इसकी हायर रेंज थी और 22,840 पे फाइनली डाव बंद हो रहे थी वही हाल S&P 500, NASDAQ और S&P 30 सबका देखने को मिला वहां पे विक्स थोड़ा असान तो तो नजर आया S&P 500 का 24,65 लेकिन अभी भी बहुत हायर रेंज पे हैं यूरोपियन मार्केट डेक्स, कैक्स और फुटसी तीनों मार्केट लगवर 77% के आसपास की तेजी के साथ बंद हो तो ये नजर आये हैं क्योंकि यहां पे ऐसी कुछ खबर निकल के आई कि वहां के मार्केट में शौर्ट सेलिंग पे अभी बैन लगा दिया गया है तो दोस्तों उसका भी असर यहां पे देखने को मिला निफ्टी की अगर बात करें तो निफ्टी बंद हो चुका था लगवर साड़े ग्यारा के आसपास फूचर में ट्रेडिंग वहां पे रात को तब तक निफ्टी का जो लेवल था वो था 9904 तो डेफिनेटली जब तक उस समय मार्केट 3-4 परशंट थे उपर यूएस के तो अगर सोमार को किसी प्रकार की कोई डाव फ्यूचर अगर नीचे नहीं दिखता तो यहां पे मार्केट में कमसकम 200 पॉइंट की और तेजी यहने 10-110-200 के आसपास निफ्टी में ओपनिंग होती भी दिखाई दे सकते लेकिन यह बात भी याद रखने की होगी कि अमेरि पॉइंट की तेजी देखने को मिली निफ्टी में साड़े 34% के आसपास की तिजी साथ 9,955 पर निफ्टी बंदोता दिखाई दिया कल की जो टेडिंग रेज थी 8,555 लोवर लेवल था और 10,169 का हायर लेवल तो तक्रीबिन 1500 से 1600 पॉइंट के आसपास तकी लगभग नि दिखाई दिया है 40 शेयर ऐसे थे जो एडवांसेस थे तेजी के साथ काम करें तो 10 शेयर में ही खाली कल गिरावट देखने को मिली अगर तेजी वाले शेयरों की बात करें तो कल SBI ने लीड किया 13% का बड़ा उच्छाल SBI कार्ड की लिस्टिंग से ठीक पहले तो दोस्तो फार्मा कल के दिन लीडर बनता हो दिखाई दिया 8% से ज्यादा उच्छता हो यह दिखाई दिया ग्रासिम अंडेस्ट्रीज में 8% की बड़ी तेजी देखने मिली और सिपला में भी 8% के असपस तक का बड़ा उच्छा देखने मिली लेकिन कल के दिन में 7% का प्रेशर द देखने में 5% की बिरिटानिया में भी यहां पर तकरीवन 1.5% की गिरावाट देखने मिली लेकिन कल की दिन में FIS के डेटा पर अगर हम ध्यान दे तो दोस्ते FIS ने कल भी जबज़स सेलिंग की है तकरीवन तकरीवन यहां पर 8,336 क्रोड की बाइंग की और सामने 14,364 क् सेलिंग जो आकड़ा है हुआ है 6,027 क्रोड रूपए तो बहुत ही बड़ी सेलिंग कल के दिन यहां पर FIS ने की लेकिन D.I.S. ने सामने से अच्छी खासी सपोर्ट देनी की कोशिस की है लगभग डेटा को मैच करने कोशिस की 13,264 क्रोड की बाइंग की यहां पर और सिफ 7,396 क्रोड का माल बेचा और तकरीवन 5,868 क्रोड रूपए की बाइंग यहां पर की तो 6,000 क्रोड के सामने 5,868 दुआ है 9,950 के आसपास यहने हम 10,000 के लेवल को अगर कल एक इंपोर्टन लेवल मानते है तो यहां पर 10,000 के लेवल पर कोई खास बड़ा ओपन इंटरेस्ट नहीं है यहां पर सिफ 4,87,875 शुरो का हुआ ही दिखाई देगा 1,26,000 शेरी कल के दिन नहीं यहां पर जोड़तों दिखाई देए किसी की हिम्मत नहीं है यहां पर कि वो आके यहां पर पुट राइट कर सके पुट की प्रीमियम देखने वाली होगी दोस्तों यहां पर हपते की प्रीमियम चल रही है एड़ दे मनी यह 332 रुपए की प्रीमियम चलती हुआ दिखाई दे रही है इतनी हैवी प्रीमियम इतनी महेंगी वोलेटैलिटी पर यहां पर दिखाई दे रही है इतनी बड़ पॉइंट सीधा दूर अगर आप जाएंगे 9500 पे तो अब दूसरा बड़ा उपन इंटर्स दिखाई देगा जो है च्छे लाख शेरों का 500 पॉइंट तक कोई बड़ा उपन इंटर्स नहीं जुड़े हुए बाकी अब अगला उपन इंटर्स यहां 9500 पे जहां कर लिए 1,43 प्रीमियम के अगर यहां पर बात करें तो 202 रूपय की यहां पर प्रीमियम चलते हुए दिखाई दे रही है और वह आई-वी देखिए यहां पर 100 सी उपर 103 की आई-वी चल रही है मतलब इतनी महंगी प्रीमियम में यहां पर 9300 तक तो इसको प्रॉफिट होगा नहीं अगर तीसरे सबसे अच्छे इंपॉर्टेंट लेवल की बात करें तो मार्केट में वह लेवल निकल के आता है सीधा सीधा 9000 का लेवल 9000 का लेवल पर यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं 1250000 शेयर तो यहां पर थोड़ा बड़ा उपन इंटरस्ट है जहां पर 550000 शे देखने को मिल सकता है इस लेवल तक तो यहां पर कर ट्रेडिंग सेशन देखकर तो अब यहां पर इतने पास का पुट शॉट करने की हिमत ने करेगा वह शॉट भी करेगा तो 1000,000 दूर तक का पुट शॉट करेगा या कॉल शॉट करेगा जहां से उसको लगे कि भई रिस रिस्क हो लेकिन रिस्क थोड़ी मिनिमाईज होती हो दिखाए क्योंकि यहां पर जिस तरीक से कल लोगों के पैसे पहले पांच प्रबाद हो गया अगर आगे बात करें हम कॉल पर किस तरीके के डिटा बन रहे तो दोस्तों कॉल पर भी हम बात करें तो यहां पे 10,000 का इं जुड़े हैं और एक लाग ग्यारा जाश्ट्रों की अन्वाइंडिंग देखने को मिली मतलब यहां पे कॉल राइटर भी शूर नहीं है कि मार्केट यहां से उपर नहीं जा सकता क्योंकि यहां पे उन्होंने अपनी पोजिशन काटी है और यहां पे जो प्रीमियम चल रही की तो जो आकड़ा निकल के आता है वो आता है 10,200 के कॉल पे जहां पे तकरीबर 4,000,000 शेरों का उपन इंटरस्ट आपको दिखाई देगा 90,000 शेर कल के दिन यहां पे जोड़ते हैं दिखाई दे रहें 207 रुपए के आसपस की यहां पे प्रीमियम चलती है दिखाई दे रहें लेकिन अगर यहां पे अब हम बड़े उपन इंटरस्ट के अगर बात करें तो सीधा वो आकड़ा निकल का था 10,500 के आसपस जहां पे थोड़ा ठिक था अब उपन इंटरस्ट देखने को भी लेगा 8,87,000 शेरों के आसपस तक का 500 पॉइंट दूर पे यहां पे एक बड़ा उपन इंटरस्ट है और जो सबसे बड़ा उपन इंटरस्ट है जिस तरी के सिपूट पर देखने में मिला है वो यहां पे है 11,000 के कॉल पे तो मार्केट यह भी मान के चल रहा है कि अगर यहां पे कोई positive news आती है गलोबल मार्के जाश्रो का बड़ा होई कल के दिन जोड़ता हो दिखाई दिया है 33 रुपे यहां पे लगभग premium चल रही 72 की आई वी यहां पे आपको दिखाई देगी तो यहां पे इस मार्केट में उपर साइड में भी लगभग मार्केट वाले 1000 पॉइंट की मुव लेके मान के चल रह असर किस तरीके सोहरा है ग्लोबल मार्केट में किस तरीके की सिच्वेशन बनी क्योंकि दुनिया भर के जो ओवर मार्केट है वो सभी extreme oversold reason पे कामकाच करता हूँ दिखाई दे रहे हैं निफ्टी की भी अगर हम बात करें तो बहुत ही extreme oversold reason पे बात करता हूँ दिखाई द दे सकता है वो एक prediction होगी क्योंकि exact तो अभी कोई निकास भी जिस तरीके से बाजार का मूड है मार्केट कहीं भी जा सकता है सारे एहम लेवर मार्केट ने लगातार पिछले कुछ दिनों में तोड़े हैं तो दोस्तों यहां पे आज के लिए अपने इस वीडियो में बस प्रिकले गुडबाय और थैंक यू